आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ paneer bhurji की recipe. इसे मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है और ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है और ये झटपट बन के तैयार होती है। आप 10 मिनट में इसको बना के तैयार कर सकते हैं। तो hello friends, Main Hoon Aditi और स्वागत है आपका मेरी किचन में। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने दो प्याज को फाइनली चॉप कर लिया है, एक टमाटर को चॉप करके लिया है। यहाँ मैंने ढाई ग्राम पनीर लिया है, इसे मैंने तोड़ लिया है हाथ से ही। अगर आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है धनिया पत्ता और हरी मिर्च। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप चाहें तो इसे रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। तो देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले कुछ सूखे। तो यहाँ मैंने एक चम्मच लिया है सरसों दाना, इसको हल्का सा चटकाएंगे। फ्लेम को हमने यहाँ पे हाई रखा है। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच इसमें लिया है जीरा, इसको भी हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे तेज़ पत्ता। तो यहाँ मैंने आधा तेज़ पत्ता लिया है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसे डालने से अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हींग। अब इन सबको हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने मिर्च को ऐड कर दिया है, इसको भी हल्का सा भून लेंगे। हमें इसे जलाना नहीं है, बस हल्का सा भूनना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो देखिए हमारी मिर्च भुन गई है। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है प्याज। अब हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम। हमें हाई फ्लेम पे प्याज को नहीं भूनना है, इस बात का ध्यान रखें। मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से भुनने दें। हमें इसे डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ब्राउन हो जाए, बस उतना ही इसको भूनना है। इस बात का ध्यान रखें, अगर ज़्यादा भुन जाएगा तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो हल्का सा गुलाबी हो जाए, बस इतना ही पकाना है। तो देखिए हमारा प्याज भुन गया है। अब इसमें ऐड कर दिया मैंने टमाटर, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम ही रखा है। इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने कुछ मसाले। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, आप जितना बना रहे हैं उस हिसाब से। तो यहाँ मैंने एक से डेढ़ चम्मच नमक डाला है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और एक चम्मच यहाँ पे डाला है धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैंने लिया है इसमें लाल मिर्च पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इतने ही मसाले डालने हैं इसमें। तो मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए, हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसे ढककर एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे या तब तक पकाएँ जब तक इसका तेल ना छूट जाए। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिया है। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट हो गए हैं और हमारा मसाला अच्छे से पक गया है। इसने साइड से तेल भी छोड़ दिया है। तो हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। इसको थोड़ी देर के लिए हम ऐसा खुला पकाएँगे। तो ये देखिए, हमारा मसाला अच्छे से पक गया है। इसने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर। तो यहाँ पर मैंने पनीर को ऐड कर दिया है। फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम रखा है। पनीर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। तो ये देखिए, मैंने पनीर को अच्छे से मिक्स कर लिया है मसाले में। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, इतनी जल्दी बन के तैयार होती है ना, दस मिनट में भी बन के तैयार हो जाएगी। तो है ना आसान? तो ये देखिए, बस इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको ढककर हम पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं और हमारी सब्ज़ी जो है तैयार है बनके। ये देखिए, अब इसको खुला एक मिनट और पकाएँगे। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी पक गई है। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है गरम मसाला। तो यहाँ मैंने एक चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। तो यहाँ पर मैंने गरम मसाला को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें इसको एक मिनट के लिए और पकाएँगे। तो यहाँ पर एक मिनट हो गया है इसको पकते हुए। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप ज़रूर डालिए। तो अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। तो अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। तो देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए मैंने इसको सर्व कर लिया है। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के भी साथ खाएँ, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे बच्चे भी बहुत अच्छे से खाते हैं। तो ये देखिए कितनी प्यारी हमारी सब्ज़ी बनी है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.